जी एक्सपंज कर दिए जी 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 सेनेटर ससी पलीजो साहब प्लीज जी बहुत शुक्रिया जी मलक साहब प्लीज जी सेनेटर ससी पलीजो साहब पलीज जी सेनेटर ससी पलीजो साहब पलीज जी सेनेटर ससी पलीजो साहब पलीज जी मलक साहब की स्पेश के बाद भी चलती है और मेरे खाल में एक बड़ा ही भायानक वाक्या हुआ है बलुजस्तान में मच में मच में और इगारा सिर्फ वो नाम के लोग नहीं आप जाते हैं यह जी देख लूए लाला है मल्क साब और कोई बार जी जी आप करें आप करें ते ठीके सही एंटियर वो कमेटी के भी है और आज तो बड़ी उन्हें भरपूर एक मीटिंग भी किये मल्क साब ने यह में मजबत करती हूं हम सब ने यहां की भी है मेरे खाल में एक भायानक और बड़ा ही दर्दनाक वाक्या था एक खुली देशत गर्दी थी और इस हमारे से ऐसे वाक्या वैसे तो होने ही नहीं चाहे सिविल साइट पर या हमारी दूसरी जो इंटिलिजन्स एजिंस हैं मेरे खाल में यह सिर्फ ग्यारा लोगों की बात नहीं थी ग्यारा खांदान और यह फरके वारा ना एक को भड़काने की हवा यह हवा देने की हवाले से भी जो एक फिर से चीज चुरू होगी मेर इस समारे से इस हकुमत को इसका जाब देना चाही कि आज शेख रशीद साब को यहा होना चाहीए था शेख रशीद साब की पता ऐ decay timや 19 यह मिनिस्टिट है और उनकी खायश पर उनको दी गई है तो कम से कम वो प्रूफ तो करें वो हमें बताए तो सही कि यह एक्ष चुके हैं वो भी हमें बताते कि क्या वो वाट इंटेंस डू इन ये फ्यूचर या अभी इस पर क्या काम हुआ है दूसरी चीज़ जो मैं आ कहना चाहूंगी वो हमारे नोजवान पाकिस्तानी नोजवान जो उसामा सती की डेद थी मैं इसको भी कंडेम करती हूं चैमिल उस पर ये कहना चाहूंगी अपने टापिक पर आने से पहले के रिफॉर्म्स की बात होती रही है लेकिन क्रिमिनल जस्स सिस्टम में वैसे भी ओवराल बहुत सार गयाज है लेकिन ये इस किसम का वाकिया उस पर भी शेख रशीद साब को यहां आकर बताना चाहिए था या ये एक पेश पर शायद नहीं है इंटर्मिनिस्ट्री और प्रामिनिस्टर की आफिस क्योंकि वो पीडिया हां बलकुल रबीना ने सही कहा अकल से जो भी तकारीर हो रही है हिट किया जा रहा है पीडियम को और टाप की हमारी जो लीडरिशिप है अपोजिशन की उसको फै नहीं को मौका मिलता मुरास्थ सही साब को पर यहां कर वो कोशिश करते हैं रोजे खौले जाएं और कोई उनको सुने यहाले का हमारी रिकुजिशन सेशन है उसमें अपोजिशन को मौका मिलना चाहिए मैं कंडेंब करती हूँ अपोजिशन की पार्टीस के जो भी हमारे रहनमा हैं, उन पर जो कैसे जूटे बनाए गए खासकर नेब के हवाले से, उसमें आसिवरी दरदाई साहब, उत्रमा फरेल टालपूर्ट साहब और खुशी शाह साहब, जो अभी तक जेल में, आज भी उनको पेश किया गया था, मेरे खाल में इस से ज्यादा हमन राइट व यादे इसको जो है, देखा जाएगा, फिर मेंटी कनसर्ण कमेटी, नेप चैरमेन पहले भी आ चुके हैं, मेरा ही मोशन था, यूमन राइट के हवाले से, जो आपने, चिया था, रिफर किया था, मुस्तफा नवास आप की कमेटी यूमन राइट के हवाले से, तो वो आ च उसका निकला कि हमने दूसरे माईने सिंद में काफी सारे से मिसिंग परसिंस से वो वापस आए और यह सास सीज़े होती है मुझे पता है कि बहुत सारे लोग इस पर बाप नहीं करना चाते लेकिन यह हमारे आपके कानून के मताबक अगर एक यह तो यह तो अच्छी बात है क इसमें सदे बाप भी हूँ एक साथ से बने ही भाग रहे यह पीज यह बार बार जो कहा जा रहा है अभी उनके मिनस्टर साब भी बात करेंगे ठीक है देकार इच और एवी राइट टू यू डिफेंड गवर्मेंट लेकिन यहां जो बात आ रही है या आम लोगों की सफो में से जो कुराय आ रही है वो यह कि फंडमेंटल आपके जो राइट से हैं जो इतनी भयानक जो हो रही है एक साब के नाम पर वह बंद हों चाहिए मुस्लिंग नून की भी लीडरिशिप मिया नावाज साहब हो मरेव नावाज साहबा हो शेबाज शेफ जो अपोजिशन हो नावेज साहब ही आफे एक गवर्मिंट वाले और पर कोशिश होती है इदारों के साथ इनकाट्यश हो जाए एको सरी बाक बाद में बाद कुर्च्ट को हिट कि या रही है इदारों के साथ तसादिम हमीं का हमारे अपने अपने दारें हम सो ते GEORGE 이것 click हम चाहते हैं कि यह direction और स्टेंड ड्राइब करें constitution से हर बंदा हर चीज separation of powers है वो लिखी हुई है हर किसी की jurisdiction domain बयान किया हुआ है उस पर कोई भी अगर तरीके से चलेगा लेकर PTI जो हर वक्त ये बावर करना चाहती है कि ये points से लेकर आ रहे हैं तो मेरे खाल में ये एक बुलकुल भी जूट का पलंदा है और मांड़ी ओला साब ने एक comprehensive अपनी एक मेरे खाल में टाइम तो रड़ा था लेकि फिर भी उन्हें ये यूनों ट्राइड टु बिंक all these those issues और उस हवाले से उन्होंने एक तरह से नाम लेकर evidence भी दिए तो डारे हम एतराम करना चाहते हैं लेकिन वो लोगों की जिन्दग्यूं के साथ नखेले अच्छा काम करेंगे हम एप्रिशेट करेंगे लेकिन ये जो लिस्ट पताई गई कस्टडी में जो इनकी रेत हुई है मेरे खाल में ये एक अफसोसा बात है इसका जो है वो लेना एक दो स्पिचिस में मुझे सुनाई दिया ये भी बड़ी अफसोसनाग बात है कि आपकी पार्लेमेंट का जो इसा है जो भी लोग जाहरी बाते हैं जाहरी बाते हैं वो एक दिल से पाकिसान की सालमित और बका और इस्तिकाम चाहते हैं तब ही तो इस हाउस का इसा बनते ह कि ये कहा जाता है जब कि ये जो है कंट्राडिक्शन क्यों अला रहे हर किसी का व्यूपॉइंट अपना है बहुत सारी ऐसी चीजें जिसमें अगर डिटेल में जाएंगे तो मैं वह चीज नहीं देर भी हो चुकी है कल हमने पूरी कोशिश की परसों बेठे रहे हैं कि हमे इस टापिक पर बोलना था वो उसी को में रहे कर ये बास जरूर कहूंगी कि सारे जूटे कैसिस वो खतम किये जाने चाहिए और ये एससाब के नाम पर इंतकामी कारवायां खतम की जानी चाहिए